E-Education में आप सभी का स्वागत है। एजुकेशन पोर्टल में अतिथि शिक्षकों के विषयों की मासिक परीक्षा के अंक feed कैसे करें, उससे संबंधित यह वीडियो है। जिन विद्यालयों में अतिथि शिक्षकों या पीटीए की व्यवस्था है या वर्तमान समय में अतिथि शिक्षक कार्य कर रहे हैं तो यह वीडियो उन स्कूलों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस वीडियो के माध्यम से यह बताने का प्रयास किया गया है कि अतिथि शिक्षक द्वारा अपने विषय की जो मासिक परीक्षा ली गई है, उसके अंक एजुकेशन पोर्टल में कैसे feed किए जाएँ। क्योंकि एजुकेशन पोर्टल में अतिथि शिक्षकों का नाम शो नहीं हो रहा है और कई स्कूलों के फीडबैक से पता चला है कि उन्होंने Guest Teacher के अंकों को अन्य रेगुलर टीचर के नाम के आगे दर्शा दिए हैं, जो कि त्रुटिपूर्ण है। तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएँगे कि कैसे अतिथि या पीटीए शिक्षकों के अंक आप किस प्रकार एजुकेशन पोर्टल में इंटर कर सकते हो। तो अब हम आपको स्कूल एजुकेशन पोर्टल में बताते हैं कि कैसे Guest टीचर्स के द्वारा जो विषय पढ़ाए जाते हैं उनके अंक हम कैसे यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं। तो इसके लिए आप देख रहे हैं कि मंथली असेसमेंट में हम क्लिक करेंगे और यहाँ लिखा है असेसमेंट डेटा एंट्री फॉर्म। जब आप इसको क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया इंटरफेस यहाँ पर ओपन हो जाएगा, जिसमें लिखा है मंथली असेसमेंट 2022 और 2023 यहाँ पे लिखा हुआ है। यहाँ पे आपका ईयर और मंथ दिया हुआ है और यहाँ पे क्लास आएगी, तो यहाँ से हम कोई भी क्लास ले सकते हैं। इसके इस तरफ आप देख रहे हैं कि जो हमारा स्टेटस है क्लास, इस समय स्टेटस में कोई भी रिकॉर्ड फिल नहीं हुआ है और यहाँ पे हम डिलीट भी कर सकते हैं किसी रिकॉर्ड को और यहाँ इनरोलमेंट भी अभी हमारे स्कूल में नहीं हुआ है। तो ये जो डेटा है इससे हमें पूरी जानकारी मिलती रहती है कि हमने कौन सी कक्षा के मार्क्स इंटर कर दिए हैं। तो अब हम इसमें कोई भी क्लास ले सकते हैं। सपोज मैं ट्वेल्थ क्लास ले लेता हूँ, एक एग्जाम्पल के तौर पे मैंने ट्वेल्थ क्लास ले ली है। यहाँ पे मैं सर्च पे जाऊँगा, जैसे मैं सर्च करूँगा तो आप देखेंगे यहाँ पर जो ट्वेल्थ क्लास में सब्जेक्ट पढ़ाए पढ़ाए जाते हैं वो बहुत सारे हैं। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे जो उत्तराखंड बोर्ड है तो कम से कम 48 विषय यहाँ पर दिए गए हैं। तो इन विषयों को हम आसानी से यहाँ पर उनके डेटा, उनके मार्क्स यहाँ पर फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पे सपोज हर एक विद्यालय में Guest Teacher की व्यवस्था नहीं होती, लेकिन कुछ विद्यालय ऐसे होते हैं जहाँ Guest Teacher अभी भी कार्य कर रहे हैं, वहाँ अवेलेबल है। तो उनका रिकॉर्ड यहाँ पे कैसे भरा जाएगा वो सबसे इम्पोर्टेंट है। सपोज हम अकाउंटेंसी का एक उदाहरण ले लेते हैं कि जैसे अकाउंटेंसी में दस बच्चों ने इनरोलमेंट करा रखा है अपना इस सब्जेक्ट में और स्टूडेंट पार्टिसिपेट सपोज दस बच्चों ने ही टेस्ट दिया, अब यहाँ पर टीचर्स का जो नेम है, यहाँ पे उसका नाम नहीं आ रहा है जो हमारे यहाँ Guest Teacher है। उसका कारण क्या है कि जो Guest Teacher होते हैं वो एक प्रकार के टेम्परेरी टीचर्स होते हैं और उनका जो हमारा एजुकेशन पोर्टल में वहाँ पे उनका नाम नहीं चढ़ाया जाता है। तो ऐसे में हम उनका नाम की बजाय हम कैसे उस टीचर का सब्जेक्ट चढ़ाएँ, तो यहाँ पर हम ऑप्शन इसको चुनना पड़ेगा हमें टीचर सब्जेक्ट स्टेटस। तो जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे चार ऑप्शन हमारे पास आ जाएँगे। अपॉइंटमेंट फॉर द सब्जेक्ट, कोई पर्टिकुलर टीचर अगर सब्जेक्ट के लिए अपॉइंटमेंट किया गया है उसको हम यहाँ पे शो कर सकते हैं। अरेंजमेंट विद इन स्कूल, अगर स्कूल की तरफ से कोई बाहर से किसी टीचर को लगाया गया उसको यहाँ पे हम दिखा सकते हैं। अरेंजमेंट या arrange from the other school, other school से अगर कुछ दिनों के लिए कोई अध्यापक यहाँ आता है तो उसके लिए ये ऑप्शन आएगा। और अरेंज फ्रॉम पीटीए की तरफ से या एनजीओ की तरफ से या Guest Teacher, तो यहाँ पे क्लियर Guest Teacher लिखा है तो इस ऑप्शन को हमें चुनना होगा। जैसे हम ये ऑप्शन चुनेंगे तो टीचर्स के नेम जो हाईलाइटेड पहले हो रहा था सिलेक्ट, वो यहाँ पर डिफॉल्ट बंद हो जाएगा। तो इसका मतलब ये यहाँ से टीचर इस सब्जेक्ट स्टेटस लेगा। तो यहाँ आने के बाद आपके 10 बच्चों ने इनरोल्ड आपकी क्लास में थे और 10 बच्चों ने ही पार्टिसिपेट किया टेस्ट में, तो उनके मार्क्स हम यहाँ पे चढ़ाएँगे। सपोज पहले क्वेश्चन में बच्चों ने पाँच किए, पाँच क्वेश्चन किए और पाँच उन्होंने आंशिक रूप से किए, जिसको पार्टिसली अटेंड बोला जाएगा, तो ये उनका आ जाएगा। दूसरा क्वेश्चन सपोज सात बच्चों ने किया, पार्शली अटेंड केवल तीन बच्चों ने किया। इसके बाद यहाँ पर हम देख लेते हैं तीसरा क्वेश्चन जैसे कठिन था तो एक बच्चे ने अटेंड किया, तो यहाँ पर उसका आ जाएगा, सपोज यहाँ पर आ जाएगा नाइन, तो यहाँ पर आ जाएगा वन। यहाँ पे चौथा क्वेश्चन बहुत आसान था, दस के दस बच्चों ने कर लिया, तो यहाँ पे पार्टी पार्टिसली जो आपका अटेंड है वो शून्य रहेगा। इसी प्रकार अंत में यहाँ पर हम देख लेते हैं, इसमें चार परसेंट बच्चों ने अटेंड किए और बाकी आंशिक रूप से केवल छः किए। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं परसेंटेज, अगर यहाँ पर हम देखते हैं पिछहत्तर प्रतिशत क्लास एवरेज आया बच्चों का। अब हमें ये डेटा कैसे सेव करना है, तो हम सबसे पहले इसको नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे देखेंगे प्रीव्यू लिखा है। प्रीव्यू में हम पहले क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि जो हमारा Guest Teacher था अकाउंटेंसी में जिसको हमने रखा हुआ था, तो यहाँ पर उसका डेटा यहाँ पर दिखा रहा है। ये पूरा का पूरा यहाँ पे दिखा रहा है कि उसके कितने मार्क्स चढ़े हैं और कितनी परसेंटेज क्लास वाइज चढ़ी है। इसके बाद आप नीचे आएँगे यहाँ पर आएगा फाइनल सबमिट। तो फाइनल सबमिट करने से पहले आपको यहाँ पे डेट भरनी पड़ेगी कि कौन से महीने में आपने टेस्ट लिया है। सपोज मैंने 5 मई को टेस्ट लिया था, 5 मई को टेस्ट लिया। अब मैं यहाँ पे उसका फाइनल सबमिट करूँगा। जैसे ही मैं फाइनल सबमिट को क्लिक करूँगा तो ये बोलेगा कि डेटा आपका सक्सेसफुल सबमिट हो गया है। अब वो कैसे आपको यहाँ पे दिखाई देगा, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि हरी यहाँ पे राइट का निशान आ गया है, यहाँ पे आपका डेटा सेव हो गया है। ये देखिए यहाँ पे डेटा सेव हो गया है और यहाँ पर भी आ रहा है अकाउंटेंसी और अरेंज फ्रॉम पीटीए एनजीओ और यहाँ पर Guest Teacher भी आएगा, वो आ गया है। तो देखा कितने आसान तरीके से हम अपने विद्यालय के गेस्ट टीचर्स के द्वारा जो सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है और उसके द्वारा जो क्लास टेस्ट या मासिक परीक्षा ली जाती है उसके अंक हमने कितने आसान तरीके से यहाँ पर एंटर कर लिए हैं।
तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि राइट का निशान आ गया है कि हमारा एक रिकॉर्ड यहाँ पर आ चुका है क्लास टेस्ट का। अब हम यहाँ इसको इसको डिलीट भी कर सकते हैं रिकॉर्ड को। तो हम इसको जैसे सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है do you want to delete this class twelfth record, आप ओके कर दीजिए। तो यहाँ पर ऑप्शन आ गया कि रिकॉर्ड डिलीट सक्सेसफुली हो गया और यहाँ पे ओके का निशान आ जाएगा। तो आपने देखा कि हमने रिकॉर्ड भी यहाँ पे आसानी से डिलीट कर दिया है।
इसी प्रकार आप अन्य टीचर्स के अंक भी यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं, जो कि इससे पूर्व के वीडियो में मैंने आपको बताया था कि परसेंटेज कैसे निकाली जाती है और कैसे हम अन्य टीचर्स के नाम के आगे मार्क्स चढ़ा सकते हैं। तो उस वीडियो को भी आप देख सकते हैं। अगर आपको स्टूडेंट रिकॉर्ड या स्कूल एजुकेशन पोर्टल से संबंधित किसी प्रकार की कोई समस्या आ रही है या कोई जिज्ञासा है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर हमको शेयर कर सकते हैं। इसके साथ साथ मोबाइल नंबर पर भी आप संपर्क कर सकते हैं। वीडियो आने पर, वीडियो पसंद आने पर आप वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब भी करें। और मैं सभी साथियों को धन्यवाद देता हूं कि आपने इस वीडियो को देखा और आगे भी वीडियो को इसी प्रकार नए नए वीडियो को आप देखते रहेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।